Hi guys, welcome back in computer graphics playlist and in a previous video we have discussed about the cathode ray tube, जिसमें दो टेक्निक देखने को मिली थी, raster scan system and random scan system। दोनों ही अलग अलग है, अपने अपने फ़ायदे हैं, पूरा बताऊंगा, डिफरेंस के साथ बताऊंगा ताकि आपके डिफरेंस भी कंप्लीट हो जाए और रास्टर स्कैन और Random स्कैन भी समझ में आ जाए। तो देखो, रास्टर की बात करते हैं सबसे पहले, तो it is a scanning technique in which the electron beam moves along the screen, यानी स्क्रीन के साथ में चले वो होता है इलेक्ट्रॉन बीम, तो वो रास्टर के अंदर होता है। It moves top to bottom और left to right, covering one scan line at a time. एक टाइम में एक ही स्कैन लाइन कवर करता है ये। अभी बताऊंगा इसका, अभी पूरा समझाऊंगा आपको। Random के अंदर बात करूँ तो in this technique electron beam is directed only to the areas of the screen where a picture has to be drawn. जहाँ जहाँ ड्राइंग बनानी है, जहाँ जहाँ पिक्चर को शो करना है, केवल उस उस एरिया पे इलेक्ट्रॉन बीम को डाला जाता है। तो इसको अपन डायग्राम से समझते हैं। साथ के साथ it is called vector display. Vector display क्यों कहा जाता है? वेक्टर यानी कि डायनामिक, यानी कि जिस पर्टिकुलर पिक्चर को ही ड्रॉ करने पर उसी पर इलेक्ट्रॉनिक बीम चलेगी, पूरी स्क्रीन के ऊपर नहीं चलेगी। रास्टर में क्या हो रहा है, पूरे को स्कैन करना पड़ रहा है, यानी पूरी स्क्रीन को स्कैन करना पड़ रहा है रास्टर के अंदर। और जबकि अपनी Random के अंदर क्या हो रहा है, जिसको अपन को ड्रॉ करना है केवल उसी के ऊपर हो रहा है।
तो सबसे पहले देखते हैं अपन रास्टर स्कैन। ये आपका डायग्राम है, पूरा एक रेक्टेंगुलर बॉक्स दिख रहा है, इसी को बोलते हैं रास्टर, इसलिए इसका नाम है रास्टर स्कैन। इसके अंदर अलग अलग लाइन दिख रही है आपको, line 1 2 3 and last line, ठीक है। सबके ऊपर बात करेंगे। मैंने कहा था लेफ्ट टू राइट जाएगा और एट ए टाइम एक ही को स्कैन करेगा। तो यहाँ पे ये लेफ्ट टू राइट जा रहा है। जब आपकी एक स्ट्रेट लाइन दिख रही है तो इसका अर्थ है कि आपका बीम है जो ऑन है। जब आपको डॉट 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 दिख रहा है यानी आपका बीम ऑफ हो गया। तो लेफ्ट टू राइट जाते टाइम स्कैन करा इसने, कंप्लीट करा, फिर वहाँ कोने से क्या हुआ, डॉट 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 स्टार्ट होता हुआ वापस राइट टू लेफ्ट आ गया, ठीक है। फिर लाइन टू स्टार्ट है यानी बीम आपका ऑन हो गया, इस बार पूरी स्ट्रेट लाइन गई। इसके बाद right to left dot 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 आ रहा है यानी कि बीम आपका ऑफ हो गया। इसी प्रकार लेफ्ट टू राइट जाएगा, फिर राइट टू लेफ्ट आएगा, डॉट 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 करते हुए। ऐसा करता करता क्या हुआ, ये लास्ट लाइन तक पहुंच जाएगा जहां पे आपकी स्क्रीन ऑफ हो जाएगी, पूरी कंप्लीटली खत्म हो गया। देखिए लास्ट लाइन में क्या हो रहा है, बीम गई आपकी और ऑन थी तो स्ट्रेट लाइन है लास्ट में। अब यहाँ पर क्या है, और आगे स्कैन तो है नहीं, तो अपन क्या करेंगे, बीम ऑफ हो जाती है तो अपन क्या करेंगे कि आपका जो राइट कॉर्नर है बॉटम से, तो बॉटम से टॉप लेफ्ट की ओर जा रहा है। यहाँ पे देखो टॉप लेफ्ट की ओर जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से बीम ऑफ हो गई। तो यहाँ से अपन को पता चल गया कि कंप्लीट हमने क्या कर ली, स्कैन कर लिया है पूरी स्क्रीन को। Okay, but in a case of random scan केवल उसी को डायरेक्टेड करना है जहाँ पे पिक्चर को ड्राइंग करना है। लाइक मेरे को एक लाइन को ड्रॉ करना है तो केवल वही प्लस ग्रीन होंगे जहाँ पर लाइन ड्रॉ हो रही है उसके आसपास के एक दो, ठीक है। तो इस तरह से आप रैंडम स्कैन को देख सकते हैं। तो एक आपको क्या दिख रहा है यहाँ पे कि ड्राइंग बनाने के लिए, इन सब चीज़ों के लिए रैंडम को यूज किया जा रहा है, जबकि रास्टर मेनली यूज हो रहा है क्योंकि वो पूरी स्क्रीन को स्कैन कर रहा है और अपन टीवी देखते हैं तो पूरी स्क्रीन शो होती है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि रास्टर ज़्यादा यूज किया जाता है CRT के अंदर। अब अपन डीपली पढ़ते हैं थोड़ा इनको। तो रास्टर scan system में एक होता है फ्रेम बफर। एक्चुअली क्या होता है, जो भी आपकी पिक्चर का डिस्क्रिप्शन यानी जो भी आउटपुट मिला है स्कैन करने के बाद उसको एक मेमोरी एरिया के अंदर स्टोर कर दिया जाता है, उसी को फ्रेम बफर कहते हैं, ठीक है। फ्रेम बफर को अपन रास्टर और बिटमैप भी कहते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना। और 60 to 80 frame पर सेकेंड लेता है। एग्जाम्पल टेलीविजन, टेलीविजन आप देखते हो यार, जिसके अंदर कैथोड रे ट्यूब यूज करते हैं तो उसमें रास्टर scan system ही यूज किया जाता है। इसके अंदर बीम के अंदर अपन जैसे लेफ्ट टू राइट जा रहे थे तो एक क्या बन रहा था, हॉरिजॉन्टल रिट्रेसिंग, ठीक है। बट अपन देखे थे बॉटम से लेकर टॉप की ओर जा रहा था, यानी कि राइट टू लेफ्ट था वो एक तरह से। तो यहाँ पे क्या होता है, वर्टिकल रिट्रेसिंग भी देखने को मिली अपन को। तो दोनों ही टाइप की हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रिट्रेसिंग भी देखने को मिलती है। अगर इसका आर्किटेक्चर देखें तो यहाँ पे आप देखो सिस्टम बस लग रही है, इनपुट आउटपुट डिवाइस लग रही है, CPU, display processor, system memory. अब यहाँ पे ये पूरा डेटा जा रहा है फ्रेम बफर के पास और वहाँ से वीडियो कंट्रोलर और मॉनिटर जा रहा है, ठीक है। पूरा समझ में आ गया। फ्रेम बफर स्टोर कर रहा है, वहाँ से डेटा आ रहा है मॉनिटर से, वो इनपुट आउटपुट डिवाइस के पास जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग एक्शन लिया जा रहा है और आपको स्क्रीन पे चीज़ें शो हो रही है। जो मैंने आपको पूरा कंप्लीट समझाया हॉरिजॉन्टल वर्टिकल का, वो आप यहाँ पे देख सकते हो ऑन ऑफ होने पे कैसे क्या प्रोसेस हो रही है, ठीक है। बात करूँ इसकी एडवांटेजेस की तो रियल इमेज देखने को मिलता है, मल्टीपल कलर होंगे, dark skin can be pictures, ये बिल्कुल किया जा सकता है। डिसएडवांटेज की कि रेजोल्यूशन आपका कम होगा यहाँ पर, ऐसा क्यों? क्योंकि पिक्सल आपकी इंटेंसिटी के कारण हो रहा है यहाँ पे, और display image line by line हो रही है तो प्रोसेस थोड़ी स्लो हो सकती है, बट पूरी स्क्रीन को स्कैन कर रहा है तो ये कॉस्टली होती है। रैंडम का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता ही दिया था कि जहाँ पे ड्रॉ करोगे वही चीज़ ड्रॉ होगी। लाइक मैंने यहाँ पे ट्रायंगल ड्रॉ करने की कोशिश की तो जिस पर मैं बीम पटक रहा हूँ केवल वही चीज़ रिफ्लेक्ट होके वो डायग्राम बना रही है। रैंडम बफर में हमें क्या होता है, फ्रेम बफर की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमें डेटा स्टोर करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि अपन स्कैन करते नहीं है, डायरेक्ट जिस पर बीम पड़ती है वही डायग्राम बन जाता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट मॉनिटर का डिस्प्ले प्रोसेसर से कनेक्शन होता है। अब ये पर्टिकुलर पिक्चर ड्रॉ करता है तो पहली बात तो इसका हाई रेजोल्यूशन देखने को मिलता है, ड्राइंग स्मूथली हो जाती है और मेमोरी भी अपनी लेस लगती है, क्योंकि अपन क्या करते हैं, फ्रेम बफर यूज करते नहीं है। डिसएडवांटेज की बात करूँ तो रियलिस्टिक इमेज में क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट शेड ये ड्रॉ नहीं कर पाएगा, लाइक 3D में ड्रॉ करना होगा तो कैसे करेगा, पर्टिकुलर लाइन ट्रायंगल SR के लिए ड्रॉ कर पा रहा है और कलर की लिमिटेशन यहाँ पे देखने को मिलती है। अब मैं बात करूँगा difference between raster and random scan system.
अब अगर आपको कॉन्सेप्ट जो मैंने पढ़ाया वो समझ में आ गया तो ये कुछ भी नहीं है। रैंडम में हाई रेजोल्यूशन होता है, सबको पता है, इसमें लो हो गई, ये मोर एक्सपेंसिव हो जाती है और ये यहाँ पर लेस एक्सपेंसिव देखने को मिलती है। लाइक मॉडिफिकेशन अपन रैंडम में करना चाहे तो वो बीम पेनिट्रेशन आप वहाँ से हटा दो और काम हो जाएगा, लेकिन रास्टर में क्या है, पूरा स्कैन कर लिया तो मॉडिफिकेशन टफ पड़ जाता है। रैंडम में सॉलिड पैटर्न बनाना टफ होता है, जबकि यहाँ पर इजीली बना सकते हो आप रास्टर के अंदर। और रिफ्रेश रेट डिपेंड ऑन आपके रेजोल्यूशन पे होती है, ये डिपेंड नहीं करती है पिक्चर के ऊपर, क्योंकि ये स्कैन करती है सीधी सी। ये पूरी स्क्रीन को स्कैन करता है कौन, रास्टर, और ये केवल व्यू एरिया को ही, पर्टिकुलर व्यू एरिया को ही स्कैन करता है रैंडम। अब इसके अंदर बीम पेनेट्रेशन टेक्नोलॉजी यूज करती है, जो अपन आने वाली वीडियोस में पढ़ेंगे। इसमें होती है शेडो मास्क, वो भी आने वाली वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। और बात करूँ यहाँ पे does not use interlacing method, बिल्कुल नहीं करता है। यहाँ पर इंटरलेसिंग की बात ये ऐसे कर रहा है कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो रिट्रेसिंग हो पा रही है उसकी बात हो रही है यहाँ पर। और यहाँ पर रास्टर के अंदर है it is suitable for realistic display, बिल्कुल टीवी के अंदर यूज किया जाता है बाकायदा। And it is restricted to the line drawing application in random scan. So I hope आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड साथ के साथ अगर वीडियो पसंद आई है तो मेक श्योर आप नीचे लाल बटन दिख रहा है उस पर जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि काफ़ी सारा कंटेंट आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा इंजीनियरिंग से रिलेटेड, कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड। एंड अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। सो जय हिंद जय भारत, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में।